Hello friends, my name is Shubham and welcome to my channel trick Guru. अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी क्लैरिटी आ जाए। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक owner के अंडर एज अ ड्राइवर काम कर रहे हैं, अगर आपको आपका owner change करना है, मतलब दूसरे owner के अंडर आपको चले जाना है, owner आपके चेंज करना है, तो कैसे करें? तो आपको बिल्कुल ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे आपके फ़ोन से कस्टमर केयर को फ़ोन करके आप दूसरे पार्टनर के अंडर, दूसरे owner के अंडर आप एज अ ड्राइवर मूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको कस्टमर केयर को कॉल करना है। तो कस्टमर केयर का नंबर है nine six one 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 zero zero five five. तो आपको ये जो uber का कस्टमर केयर नंबर है nine six triple one triple zero double five पे आपको कॉल करनी है। तो कॉल करने के बाद आपको आ, लेकिन कॉल करने से पहले आ, तीन रूल्स हैं। पहला रूल ये है कि आप आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से, मतलब आप ऑलरेडी एज ए ड्राइवर आप uber में गाड़ी चला रहे हैं, तो आपका जो मोबाइल नंबर है, मतलब जिस पे कस्टमर के फ़ोन आते हैं, मतलब वो जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है, तो उसी नंबर से, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से ही आपको कॉल करनी है। और दूसरा रूल जो होता है वो आपको जिस नए owner के अंडर आप मूव करना चाहते हैं, तो वो owner का मोबाइल नंबर, मतलब उनका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो है और उनकी गाड़ी का नंबर जो है, वो दोनों आपको लिख के रखना है। जब आप कस्टमर केयर को फ़ोन करेंगे तब कस्टमर केयर वाले आपको पूछेंगे कि गाड़ी का नंबर क्या है और owner का मोबाइल नंबर क्या है, तब आपको owner का नंबर और गाड़ी का नंबर आपको उनको बताना है। आ, और तीसरा रूल ये है कि अगर इस हफ्ते आपने पुराने वाले owner के पास अगर एक भी ट्रिप करी है तो आप आपका owner change नहीं कर सकते। तो जनरली ये हफ्ता जो होता है uber में, मंडे सुबह चार बजे से अगले मंडे सुबह चार बजे तक होता है। तो जनरली आपको संडे अगर आप लास्ट बुकिंग करें हैं या मंडे सुबह चार बजे से पहले अगर आपने बुकिंग करी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तो आप ये हफ्ते में कभी भी दूसरे owner के अंडर आप चले जा सकते हैं। लेकिन अगर आपने मंडे या ट्यूसडे या मंडे के बाद, ये हफ्ते में अगर मंडे के बाद आपने ट्रिप करी है तो आपको एक हफ्ता रुकना पड़ेगा। तो तीन रूल्स मैं फिर से बताता हूँ। सबसे पहले आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से फ़ोन करना है और आपको कस्टमर केयर को नए owner का मोबाइल नंबर और उनके गाड़ी का नंबर आपको बताना है। और तीसरा रूल जो है, आपको ये हफ्ते मतलब मंडे से आप एक भी ट्रिप नहीं करना चाहिए, मंडे से, तभी आप दूसरे पार्टनर के अंडर मूव कर सकते हैं। तो जनरली आपको कस्टमर केयर को ये नंबर पे फ़ोन करना है नाइन सिक्स ट्रिपल वन, जो आपको स्क्रीन पे अभी दिख रहा है nine six triple one triple zero double five, ये नंबर पे आपको कस्टमर केयर को फ़ोन करना है। फ़ोन करने के बाद आपको सबसे पहले ऑप्शंस पूछेगा तो सबसे पहले आपको फर्स्ट ऑप्शन एक दबाना है, उसके बाद आपको पाँच दबाना है, उसके बाद आपको चार दबाना है, उसके बाद आपको तीन दबाना है। मतलब आपको वन, फाइव, फोर और थ्री, मतलब आपको आप यहाँ पे देखिए आपको वन, फाइव, फोर और थ्री, मतलब आपको वन फाइव फोर थ्री ये आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं। तो सबसे पहले आप वन प्रेस करेंगे, फिर फाइव प्रेस करेंगे, फिर फोर प्रेस करेंगे, फिर थ्री। उसके बाद आप डायरेक्ट जो है आप वो ऑप्शन में चले जाएंगे जहाँ पे आप आपका ओनर चेंज करना है और आपकी बात कस्टमर केयर से हो जाएगी और आप उनको नए ओनर का नाम, मोबाइल नंबर और गाड़ी का नंबर बताइए, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से कॉल कीजिए। तो एक दो से तीन घंटे के अंदर अंदर आपके ओनर चेंज हो जाएंगे। तो आप अगर आपका uber ड्राइवर एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो वहाँ पे आपको नए ओनर का नाम दिखेगा और नए ओनर की जो गाड़ी है, गाड़ियाँ है, गाड़ी या गाड़ियाँ जितनी भी गाड़ियाँ हैं वो आपको दिखेंगी। तो आप जो भी गाड़ी चला रहे हो वो गाड़ी को आपको सेलेक्ट करके आप ऑनलाइन जाके ट्रिप्स कर सकते हैं। इतना सिंपल है, बस दो से तीन घंटे का टाइम लगेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके आपका सपोर्ट दिखाइए। Thank you so much for watching the video.